नमस्कार दोस्तों, Bihar Express में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, बिहार के 18 हवाई अड्डों पर दो दो helipad भी बनाए जाएंगे। बिहार के अलग अलग ज़िलों में 18 हवाई अड्डे पर helipad बनाने की प्रक्रिया जो है वो शुरू भी कर दी गई है। एक एक करके आपके सामने डिटेल रखेंगे कि कौन-कौन से हवाई अड्डे पर क्या सब होना है, तो वो पूरी डिटेल आपके सामने 18 Airport की। तो आप बने रहिए वीडियो पर। वीडियो अगर अच्छा लगे तो ज़रूर इसे लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसी तरह की हर अपडेट आपको मिलती रहती है। तो वीडियो को पूरा देखिए और अंत तक देखिए, एक एक डिटेल आपके सामने रखने वाले हैं। तो पहले नंबर पर बेगूसराय, जहां पर चार हज़ार गुना एक सौ पचास फीट का पक्का रनवे बनाया जाएगा। दूसरा है भागलपुर, जहां पैंतीस सौ गुना और एक सौ पचास फीट का पक्का रनवे बनाना है। और तीसरे नंबर पर बीरपुर सुपौल, छत्तीस सौ गुना एक सौ पचास फीट का पक्का रनवे यहाँ भी बनना है। और छपरा सारण तीन हज़ार गुना जो चार सौ पचास फीट का पक्का रनवे। और इसके अलावा पाँचवें नंबर पर है डेहरी ऑनसोन, जो रोहतास में पड़ता है, तो इसमें तीन हज़ार गुना और तीन सौ फीट का कच्चा रनवे है। अभी ये मौजूदा स्थिति मैं बता रहा हूँ आपको। और किशनगंज में बत्तीस सौ नब्बे गुना यानी कि तीन सौ फीट का पक्का रनवे। और मधुबनी में अट्ठाईस सौ गुना सौ फीट का पक्का रनवे का काम पूरा हो चुका है। और मुंगेर में तेईस सौ गुना छः सौ फीट का पक्का रनवे। और इसके अलावा पूर्णिया में ग्यारह हज़ार गुना एक सौ पचास फीट का पक्का रनवे, बावन दशमलव अठारह एकड़ भूमि अधिग्रहण का काम किया गया है, जो मैंने पिछले वीडियो में आपको कई बार बताया है। इसके अलावा दसवें नंबर पर सहरसा का रनवे तीन हज़ार गुना एक सौ पचास फीट का पक्का रनवे। इसके अलावा ग्यारह नंबर पर वाल्मीकि नगर पश्चिम चंपारण, जहां पर चौंतीस सौ सत्तर गुना सौ फीट का पक्का रनवे। बारहवें नंबर पर भभुआ कैमूर उन्नीस सौ पचास गुना तीन सौ फीट का कच्चा रनवे। इसके अलावा तेरह नंबर पर है बिहारी शरीफ नालंदा, जहां उन्नीस सौ पचास गुना तीन सौ फीट का कच्चा रनवे है। इसके अलावा बक्सर उन्नीस सौ पचास गुना तीन सौ फीट का कच्चा रनवे। पंद्रह नंबर पर आरा भोजपुर, जहां रनवे उन्नीस सौ पचास गुना तीन सौ फीट का कच्चा रनवे है। इसके अलावा सोलह नंबर पर है जहानाबाद, पंद्रह सौ गुना तीन सौ फीट का कच्चा रनवे। सत्रह पर है मोतिहारी पूर्वी चंपारण, जहां उन्नीस सौ पचास गुना तीन सौ फीट का कच्चा रनवे। इसके अलावा अठारह नंबर पर कटिहार, जहां पंद्रह सौ गुना तीन सौ फीट का कच्चा रनवे। तो ये मौजूदा स्थिति आप यहां पर देख भी सकते हैं। ऊपर राज्य सरकार के अधीन पड़ने वाले जो अठारह Airport का मौजूदा स्थिति क्या है और क्या यहाँ पर होना है। तो इनमें से आप किस Airport से आते हैं, आपके नज़दीक कौन सा Airport पड़ता है, ये आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और वीडियो कैसा लगा ये भी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि इसी तरह की हर जानकारी आपको मिलती रहे। तो चलिए इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और आपसे मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक देखते रहिए Bihar Express YouTube channel.